कुंध टिन हम दुम्री चुनाव में चुनाआप परचार में ही सामिल गए तुम्री का चुनाव एक ऐसे एतिहासिक प०ूस का चुनाव है जिस एतिहासिक पुरुष को नाम कहने से हमारे सरीर में रोएं खड़े हो जाते हैं जब कोई सेनिक सेना में भरती होता है तो उसकी इक्ष्या होती है कि वो माभारती के लिए अंतिम सांस तक लड़े और वो लड़ता भी है साहदत भी पाता है माभारती की रख् है वैसे ही स्वर्गे जगनात बावू एक ऐसे जन परतिनिधी जिस जन परतिनिधी का लंग्स काम नहीं कर रहा हो और जिनको गहन चिकिस्था कक्ष में रहने की बड़िये चिकिस्थकों की हिदायत हो और जो जिंदगी और मौत से जूज रहे हो लेकिन इसकी परवा किये बिना चिंता किये हुए हर पल अपनी जनता के लिए समर्पित रहने वाले ब्यक्ति को मैं ऐसा ही पुरसार्थ वाला ब्यक्ति कहूंगा जैसे हमारे सेनिक पुरसार्थ दिखाते हैं तो वो जनप्रतिनिदी होके पुरसार्थ दिखाया और हमको इस बात का गर्व है कि अंति जनता का लिए जान दिया हैं, लेकिन जो तथा कथित लोग हैं, जो OBC की बात करते हैं, जो तथा कथित लोग हैं, जो पुर्मी की बात करते हैं विश्यस करके, उन लोगों से पूछिए कि क्या जगनात महतो जैसा व्यक्ति जिसने मौत को गले लगाया जानकर क्योंकि उसको जनता प्यारी थी, उसने अपनी चिंता नहीं किया और मौत को गले लगा लिया जनता की रक्षा के लिए, जनता की सेवा के लिए अब वो लोग जो हैं सुदेश में तो जैसे लोग जिनके नेतरुत में 27% आरक्षन को भी तोड़ा गया, द्रोपती का चीरहरन हो रहा था, भिश्म पितामा जो है देख रहे थे, बाबुलाल जी वो बेसिक आरक्षन तोड़ रहे थे और सुदेश जी उसी सरकार के मजबू सब ही पिछडा और OBC के प्रति सोच होती ना, और मैं यदि उनके जगह होता, तो मैं निर्विरोज जो है, ऐसे महन पूरुस के लिए निर्विरोज चुनाव मैं उनको जीतने देता क्योंकि उनका अंतिम सांस जनता के लिए था, इसलिए वहाँ चुनाव की बात नहीं थ तो सही बात है, तो फिर वो किस सानभूती की लहर के पीछे दोड रहे थे, किस सानभूती की लहर के लिए वो जान परान दे रहे थे, क्यों वो आरक्षन और OBC की बात करके लोगों में को दिख ब्रहमित कर रहे हैं, ये भी तो सानभूती है, ये भी तो लोगों के प्रति तो आप भी दिखा सेते हैं अपनी हीरोपंती टपकॉन XT के साथ